Hello everyone, good morning, good afternoon and good evening. कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों, मेरा नाम है MANENDRA SINGH GOLA और आप जुड़े हुए मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से। फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। जैसा कि हम सब लोग अच्छे तरीके से जानते हैं, समझ रहे हैं कि हमारे 30 दिन इस महीने के अंदर जो है गुजर चुके हैं। सितंबर का जो महीना है वो ऑलरेडी हमारा पास आउट हो चुका है और हमारा अक्टूबर का महीना शुरू हो चुका है। और इस अक्टूबर के महीने के अंदर बहुत सारी ऐसी उम्मीदें हैं, बहुत सारी ऐसी यहाँ पे होप्स हैं, वो लोगों को यहाँ से जोड़े रखी हुई हैं। यहाँ यानी कि इस अक्टूबर के महीने से भी हमें बहुत बड़ी उम्मीदें हैं, बहुत बड़ी आशाएँ हैं, क्योंकि अभी तक तो माइग्रेशन का काम चल रहा था और माइग्रेशन का काम चलते चलते यहाँ पे 2 से 2.5 महीने गुजर गए और 2 से 2.5 महीने के अंदर क्या हुआ, क्या रिजल्ट निकला, इसके बारे में अभी हम लोगों को कुछ भी पता नहीं है। लेकिन ये जो आने वाला हमारा 10 से 15 दिन है, आने वाले 10 से 15 दिन है, इन 10 से 15 दिन के अंदर हमें यहाँ पर एक अच्छी इंफॉर्मेशन जो है जरूर मिलेगी। लेकिन यह जानते हैं कि हम समय आगे पीछे जो है जरूर हो जाता है। अभी हमारे एस मुफारे सर ने कहा था कि हाँ, हम लोगों को 10 दिन के अंदर या 15 दिन के अंदर, एक हफ्ते के अंदर या 2 हफ्ते के अंदर हम सब लोगों को यहाँ पे कुछ इंफॉर्मेशन जरूर मिलेगी। लेकिन फिर भी हम यही एक बात कहते हैं कि समय जो है थोड़ा सा आगे पीछे हो जाता है। ऐसा ने बोला था कि अक्टूबर के फर्स्ट वीक में या 15 दिन में या 15 दिसंबर तक जो है हमारी जो वेबसाइट है वो हमें देखने को मिल सकती है। सिर्फ वेबसाइट को ओपन करना और ये ज्यादा जरूरी नहीं है, लेकिन इसके अलावा जो नेक्स्ट फेज की जो बात की जा रही है, एस, एस मुफारे सर चाहते हैं कि उस नेक्स्ट फेज को भी जो है आपके सामने लेकर के आया जाए, क्योंकि जो नेक्स्ट फेज है उस नेक्स्ट फेज के अंदर हमें कुछ चीजें जरूर देखने को मिल सकती हैं, जैसे कि प्रोडक्ट हमारे हो सकते हैं, हमारा केवाईसी का ऑप्शन भी हो सकता है, या हमारे जो पैकेजेस हैं वो भी बहुत सारी चीजें हो सकती हैं, हमारे विड्रॉल्स भी हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। नेक्स्ट फेज का मतलब यही होता है कि हम कुछ नया यहाँ पर एंटर हो चुके, कुछ नए काम के लिए एंटर हो चुके हैं, कुछ नया हमारे पास आ चुका है, हम एक कदम आगे बढ़ चुके हैं। तो हमारी जो वेबसाइट है ये हमारे लिए बेहद ज्यादा जरूरी है, क्योंकि सारा का सारा काम तो उसी से होना है। हमारा जो ओ कनेक्ट है वो भी उसी के अंदर बंद है। जब तक वेबसाइट नहीं आएगी ओईएस की, तब तक हम अपना ओ कनेक्ट का ऑप्शन का, ओ कनेक्ट का प्रोडक्ट का इस्तेमाल भी नहीं कर सकते। हम चाहते हैं कि हम उसको इस्तेमाल करें, लोगों के साथ बातचीत करें, हमारी जो मीटिंग पहले जो होती थी हम उसी की तरह लगातार मीटिंग भी करें। लेकिन इसके लिए टेक्निकल टीम है, हमारे एस मुफारे सर हैं, वो यहाँ पे लगातार अपना काम कर रहे हैं और उन्होंने पूरा विश्वास दिलाया है कि इस अक्टूबर में जो है हमें हमारा ओ कनेक्ट या हमारी जो वेबसाइट है वो हमें जरूर मिल सकती है। डिलन सर ने भी जो है परसों का जो हमारा प्राइम डिस्कशन का एक सेशन चलता है, हर संडे को सेशन चलता है, तो उन्होंने बताया था कि मुझे नहीं लगता कि हम दिसंबर तक जा पाएँगे। जी हाँ, मुझे नहीं लगता कि हम दिसंबर तक जा पाएँगे। यानी कि गुरशविंदर ढिल्लन सर ने अपना एक अनुमान यहाँ पे व्यक्त किया है कि जिस तरीके से ये काम चल रहा है और जिस तरीके से एस मुफारे सर ने अपना पूरा का पूरा ये जो स्पीच या जो भी अपडेट है वो दी है, उसको अपडेट को अगर हम ध्यान से सुने तो डिलन सर ने अच्छे तरीके से साफ साफ कहा है कि हमें नहीं लगता कि हम दिसंबर तक जा पाएंगे, उससे पहले ही हमारे पास यहां पर पूरी की पूरी जो भी चीजें हैं वो लाइव हो सकती हैं। अक्टूबर के मिडिल में ही हम सभी लोगों को हमारी जो पिक्चर है वो पूरी तरीके से क्लियर हो सकती है। अपनी कंपनी चाहे जल्दी शुरू हो जाए या लेट शुरू हो जाए, सिर्फ अपने दिमाग में एक ही बात रखनी है कि ONPASSIVE कहीं पर भी नहीं जाने वाली, वो यहीं पर रहेगी, क्योंकि हम सब लोगों का जो एक, अ, फ्यूचर है वो हमारा ONPASSIVE से पूरी तरीके से यहाँ पे जुड़ चुका है, वो कहीं पर भी नहीं जाने वाली। अगर जाना होता तो इतने लंबे समय तक वो यहाँ पे रुकी नहीं रहती। इतने सारे हर्डल्स, इतने सारी परेशानियां, इतने सारी मुश्किलात जो यहाँ पर आए हैं, वो किसी भी कंपनी को जो है फिर ये सहन करने की जरूरत नहीं पड़ती। तो यहाँ पे कंपनी कहीं नहीं जाने वाली है। दूसरी बात, ये एक एलएलसी कंपनी है। जी हाँ, मैं आपको एलएलसी के बारे में एक लाइन में बता दूं, जो एलएलसी सर्टिफाइड कंपनियां होती हैं वो अपने आप में एक सॉलिड प्रोग्राम लेकर के आती हैं। उनका जो बिजनेस मॉडल होता है वह पूरी तरीके से सॉलिड बिजनेस मॉडल होता है। एलएलसी का मतलब होता है लिमिटेड लायबिलिटी कंपनी। और आपने देखा होगा कि अगर आप गूगल पे सर्च करते हैं ONPASSIVE को, तो वहां पे लिखा होता है ONPASSIVE टेक्नोलॉजी एलएलसी। तो एलएलसी का मतलब ही यही है कि यहां पर जो कुछ भी काम होगा वह पूरी तरीके से एक कैलकुलेटेड बेस पे है। यहाँ पे जो एक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होगा वो भी पूरी तरीके से कैलकुलेटेड है। यहाँ पर जितने भी हमारे प्रॉफिट्स हम सब लोगों को मिलने वाले हैं वो तभी मिलेंगे जब कंपनी को प्रॉफिट होगा। कंपनी अपनी जेब से नहीं देने वाली। और एक रियल कंपनी जो होती है ना, वो अपने प्रॉफिट में से ही हम सब लोगों को प्रॉफिट शेयर करती है। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि एलएलसी सर्टिफाइड जितनी भी कंपनियां हैं इस दुनिया के अंदर, वह हमेशा एक लीगल प्रोग्राम ही लेकर के इस दुनिया के अंदर आती हैं। इसलिए अपनी ONPASSIVE कहीं पर भी नहीं जाने वाली। यदि हम यहाँ पे सोचते हैं कि वेबसाइट ओपन होने के बाद हमारी इनकम शुरू हो जाएगी या नहीं हो जाएगी, तो इस बारे में अभी तक एस मुफारे सर ने जो है कोई भी अपना आ, एक अपडेट वगैरह या इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन वगैरह कुछ भी नहीं दी है कि यहाँ पे हमारी इनकम शुरू हो जाएगी जैसी वेबसाइट ओपन होगी। तो इनकम के बारे में अभी कोई बात नहीं हुई है और ना ही हमारे किसी भी सीनियर लीडर ने या ग्लोबल लीडर ने इस बात को कहा है। अगर ये बात अगर आपको कहीं से भी पता लग रही है कि हमारी इनकम शुरू होने वाली है तो ये बात गलत है। आपको अभी भी जो है इन सारी चीजों पे नहीं जाना है, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी चीजें हैं जो अभी चेक होनी बाकी हो रही है। तो अभी यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इनकम को लेकर के कोई बात नहीं है। इनकम आने का जो सिनेरियो होगा वो पूरी तरीके से डिफरेंट होगा और जब सब कुछ यहाँ पर नॉर्मल हो जाएगा और तब जाकर के एस सर हम लोगों को किसी वेबिनार के माध्यम से यहाँ पर बताएंगे कि हाँ अब आपकी जो है इनकम इस तरीके से शुरू होने वाली है और किस किस तरीके से स्टेप बाय स्टेप हम आगे बढ़ने वाले हैं। तो यहाँ पे हम लोगों को ज्यादा अपने दिमाग पे ज्यादा जोर नहीं देना है। जिस तरीके से पेशेंस अभी तक हम रखते आ रहे हैं उस टाइप का हमें पेशेंस यहाँ पर रखना पड़ेगा। देखो सारा डाटा जो है ना इंटरनली यहाँ पर चेक किया जा रहा है, क्योंकि अगर सारा का सारा जो डेटा है अगर वो सही तरीके से अगर वो काम नहीं कर पाया तो कहीं ना कहीं बाद में हम सब लोगों को ही दिक्कत आने वाली है। क्योंकि अगर हमारी वेबसाइट नहीं खुल रही है, हमारा इकोसिस्टम नहीं खुल रहा है, या हमारे पास कोई ओटीपी नहीं आ रहा है, या कोई और वजह हो रही है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, सपोर्ट को टिकट लगाना पड़ेगा। और सपोर्ट को टिकट लगाने का मतलब है कि उनका काम और बढ़ जाएगा। इससे पहले कि हमें कोई दिक्कत आए, कंपनी ऑलरेडी जो है इंटरनली सारी चीजें चेक कर रही है। तो वैसे एक बात बिल्कुल सही है कि एस सर की जगह अगर मैं आपको बात बताऊँ कि जिस तरीके से ये प्रॉब्लम्स एस सर ने सहन की हैं, अगर इनकी जगह कोई और होता तो मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे एक व्यक्ति जो है आगे बढ़ जाता, वो कहीं ना कहीं हार मान करके बैठ जाता। आज एस सर के अंदर एक कॉन्फिडेंस है, आज एस सर के अंदर एक, एक वो एक विश्वास है कि हाँ वो जो कर रहे हैं वो हंड्रेड परसेंट उस काम को वो पूरा करके ही रहेंगे। ये एक बहुत बड़ी चीज होती है। तो यहाँ पे हम सब लोग हार मानने के लिए बिल्कुल भी नहीं आए हैं और एस सर ने हमेशा कहा है कि हम यहाँ पर जीत के ही दिखाएँगे। एस सर के दिमाग में एक विनिंग एटीट्यूड जो होता है ना, वो उनको यहाँ पर एक जीत की तरफ लेकर के जा रहा है। और यही एटीट्यूड हम सब लोगों के दिमाग के अंदर भी होना चाहिए कि एक विनिंग एटीट्यूड जो होता है, जो हम सोचते हैं कि अगर कोई भी इंसान यहाँ पे कोई काम कर सकता है तो फिर मैं भी कर सकता हूं यहाँ पे। तो यहाँ पे एक विनिंग एटीट्यूड के साथ ही यहाँ पर हम हैं, जिसको हमेशा लेकर के ही आपको आगे बढ़ना है। और अगले वेबिनार का हम सब लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। मंगलवार है आज, कल बुधवार है और कल बुधवार को हमारा 360 का वेबिनार भी होता है। और हो सकता है कि अगर कल के वेबिनार के अंदर अगर एस मुफारे सर आते हैं तो 100% हम उम्मीद करते हैं कि हमें कुछ नई अपडेट अब मिलने वाली है, क्योंकि अब जो भी इंफॉर्मेशन, जो भी वेबिनार होंगे एस सर के, उसको हमें मिस नहीं करना है। हमारा डाटा पूरी तरीके से रिकवर हो चुका है, ओईएस लाइव हो जाएगा, प्रोडक्ट भी हम हमें जो है यूज करने को बहुत ही जल्दी मिल जाएँगे। अगर सारे प्रोडक्ट नहीं मिलेंगे तो कम से कम जिस तरीके से हम ओ कनेक्ट का इस्तेमाल कर रहे थे, कम से कम वो तो हमें मिलेगा। जब हम लोगों को पे आउट मिलेगा उससे पहले हम सभी लोगों का जो है वेरिफिकेशन भी जरूर होगा। पे आउट के बारे में बहुत सारे लोग जब बात करते हैं तो यहाँ पे एक चीज हम लोगों को ये समझनी है कि किसी भी सेक्टर के अंदर जब हम सब लोगों को पे आउट मिलता है या किसी भी कंपनी के अंदर, किसी भी नौकरी के अंदर या कोई भी अब जब आप काम करते हैं और जब आपको वहाँ पे आपके डायरेक्ट आपकी जो इनकम बैंक अकाउंट के अंदर आती है, कोई भी मार्केटिंग करते हैं, तो उससे पहले आपकी केवाईसी भी होती है, उससे पहले आपका वेरिफिकेशन भी होता है। आपने इस चीज को देखा होगा। और अभी तक हमारा ONPASSIVE के अंदर वेरिफिकेशन नहीं हुआ है और इसके लिए हमारा जो ओ वेरीफाई है वो तैयार हो रहा है। तो आप ये समझिए कि आपको इनकम मिलने से पहले आपका वेरिफिकेशन होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। कंपनी अगर आपको इनकम भी देगी तो किसके लिए देगी, आपका आपको वेरीफाई नहीं कर पाई है। यहाँ पे चौदह लाख लोगों को कंपनी जो है जानती थोड़ी है, वो सिर्फ और सिर्फ वेरिफिकेशन के माध्यम से ही सब कुछ होने वाला है। तो ऐ सर अपना काम जो है पूरी तरीके से कर रहे हैं, यहाँ पे सभी लोगों को साथ लेके चल रहे हैं। बस आप लोगों को थोड़ा सा विश्वास बना के रखना है और यहाँ पे जितनी भी अगर कहते हैं कि जो नदियां सूख चुकी हैं वहां पे जो है बाढ़ जरूर आएगी, वहां पे उसके आसपास का जो एरिया है वो हरा भरा जरूर होगा। तो बस यहाँ पे पूरी तरीके से हमारा डेटा सुरक्षित है और डेटा सुरक्षित है तो आप ये समझिए कि आपका बिजनेस पूरी तरीके से सुरक्षित है। और इसी बात को लेकर के हमेशा हमारे ONPASSIVE के अंदर सीईओ मिस्टर एस मुफारे सर हमेशा कॉन्फिडेंट में रहते हैं कि हाँ, हम बिल्कुल सही ट्रैक पर आ चुके हैं और सही लोगों के साथ अब हम जो है काम कर रहे हैं। तो बस थोड़ा सा विश्वास रखिए, इंतजार करिए, पेशेंस रखिए। अक्टूबर के महीने के अंदर मुझे पूरा विश्वास है कि हमारा जो वेबसाइट है, ओईएस की जो वेबसाइट है, वो हम लोगों को जरूर मिलेगी। Thank you so much, have a nice day. We are so in it to win it. जीत हमेशा उसी की होगी जिसकी तैयारी अच्छी होगी।